दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल रातों की भूतिया दास्ताने में तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों, यदि आपको भूतिया कहानियां सुनने का शौक रखते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरा नाम दीपक है, तो चलो शुरू करते हैं। 1920 के दशक में एक छोटे गांव में एक भूतिया हवेली खड़ी थी। गांव वाले कहते थे कि रात्रि में वहां अजीब अजीब आवाजें सुनाई देती थीं। एक रोमांटिक रात गांव का एक युवक विक्रम और उसकी साथी सीता ने तय किया कि वे हवेली में सच्चाई का पता लगाएंगे। वे रात्रि के अंधेरे में हवेली की ओर बढ़ते हैं और वहां पहुंचते ही उन्हें भयंकर आवाजें सुनाई देती हैं। हवेली के दरवाजे खुलते हैं और एक पुराने आदमी की छाया वहां खड़ी है। वह बताता है कि यह हवेली एक समय की यात्रा का साक्षात्कार करती है और उसका आत्मा वहां फंसा हुआ है। विक्रम और सीता को अद्भुत घटनाओं का सामना करना पड़ता है, जैसे कि रूहों का बोलबाला और अनदेखा हाथी घोड़ा। आध्यात्मिक वातावरण में वे अपने आत्मा से जुड़े रहस्यमय गतिविधियों का सामना करते हैं। धीरे धीरे वे यह खुलासा करते हैं कि उस पुराने आदमी की मृत्यु एक अन्य रहस्यमय घटना के बाद हुई थी और उसकी आत्मा अपनी अधूरी कहानी का सामना करने के लिए हवेली में फंसी रही थी। विक्रम और सीता ने उस आत्मा की मदद की और उसको शांति मिली। हवेली में अब वातावरण शांत हो गया था और गांव वाले अब रात्रि में भूतिया हवेली से आवाजें सुनने की बजाय शांति का आनंद लेते थे। इस रहस्यमय कहानी ने विक्रम और सीता को अपने साहस और सहानुभूति से भरी यात्रा पर ले जाया, जो उन्हें असली दुनिया और अतीत के बीच एक साक्षात्कार का अनुभव करने का अवसर दिया।